Namaskar Dosto, स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Social Blade एप्लीकेशन या Social Blade के वेबसाइट के बारे में। तो Social Blade के बारे में आप में से बहुत कोई को बहुत सारा कंफ्यूजन है, पर इस वेबसाइट में या इस एप्लीकेशन से आप कौन-कौन सा डेटा का एनालिसिस कर पाओगे, क्या-क्या इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा, वो सारा कुछ चीज आज की इस वीडियो में हम डिटेल्स में देख लेंगे। और यहाँ पे ये भी डिस्कस करेंगे, अगर आप अपने खुद के YouTube channel को या आपका अगर कोई भी सोशल मीडिया में प्रोफाइल है, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ट्विच, या यहाँ पे आपको मिल जाता है तेरह अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का ऑप्शन, तो कहीं पे भी आप अपना प्रोफाइल क्रिएट करो और अपने प्रोफाइल को या आपके चैनल को आप ग्रो करना चाहो तो Social Blade का वेबसाइट यूज करके आप ये कर पाओगे। और अगर आप अपने कंपटीटर का डेटा एनालिसिस करना चाहो या किसी बड़े या पॉपुलर यूट्यूबर का डेटा देखना चाहते हो तो वो भी आप कर पाओगे। और यहाँ पे आपको जो कॉमन कंफ्यूजन रहता है कि अर्निंग के बारे में, तो आज की इस वीडियो में हम वो भी देख लेंगे कि Social Blade से आपको क्या कोई भी क्रिएटर का एक्चुअल अर्निंग का पता चलता है कि नहीं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा, ताकि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कौस्तव, आप देख रहे हो Techie Bon. So let's start. तो दोस्तों आप अगर कोई सोशल मीडिया नेटवर्किंग का एक प्रोफाइल क्रिएटर हो या इन्फ्लुएंसर हो या यूट्यूब में आपका भी एक चैनल है, तो आप हर वक्त चाहते हो कि आपका चैनल ग्रो हो, तो उसके लिए आप जैसे अच्छे अच्छे कंटेंट बनाना चाहते हो तो आप अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल का डेटा को एनालिसिस करके किस तरीके से अच्छा कंटेंट बना पाओगे, कौन से टॉपिक में आपको अच्छा कंटेंट बनाना चाहिए, उसकी जानकारी बहुत ही अच्छी तरीके से आपको होना चाहिए, नहीं तो आप लॉन्ग टर्म में ग्रो नहीं कर पाओगे। तो Social Blade ऐसा एक प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको तेरह अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का डेटा एनालिसिस का मौका मिल जाता है। आप खुद के प्रोफाइल का या किसी कंपटीटर के प्रोफाइल का या कोई भी पॉपुलर या बड़े क्रिएटर का या इन्फ्लुएंसर का कोई भी सोशल मीडिया नेटवर्क का प्रोफाइल चेक कर पाओगे, उनका ग्रोथ देख पाओगे, उनका अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक्स में वीडियो वायरल हो रहा है या कोई भी पोस्ट वायरल हो रहा है तो वो किस टॉपिक में है। और अगर आपका खुद का भी वीडियो वायरल करना चाहते हो या कोई पोस्ट वायरल करना चाहते हो तो आपको कौन से टॉपिक्स में वीडियो बनाना चाहिए, आपका डेटा क्या कहता है, आपका फ्यूचर ग्रोथ कितना होने वाला है, ये सारे डेटा का एनालिसिस आप Social Blade का प्लेटफॉर्म यूज करके निकाल पाओगे, जांच कर पाओगे और उस तरीके से अपना प्लेटफॉर्म को ग्रो कर पाओगे। यहाँ पे आपको तो कोई भी क्रिएटर का एग्जैक्ट अर्निंग का पता नहीं चलता, पर यहाँ पे जो एस्टिमेटेड अर्निंग दिया रहता है उससे अर्निंग का एक रेंज पता चल जाता है। तो ये सारी चीज स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे।
तो इसलिए नेक्स्ट हम चले जाएंगे मेरे कंप्यूटर के स्क्रीन पर। तो देखिए, तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मेरे कंप्यूटर के स्क्रीन पर। जल्दी से ओपन कर लेता हूँ मेरा गूगल क्रोम का ब्राउज़र। और गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन होते ही हम लोग ओपन कर लेंगे Social Blade डॉट कॉम। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे, या आप अगर मोबाइल एप्लीकेशन इसका इंस्टॉल करना चाहते हो तो उसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है, वो भी आप चेक कर पाओगे। तो अभी हम लोग देख लेंगे Social Blade डॉट कॉम या Social Blade के वेबसाइट में क्या-क्या फीचर्स है और कैसे आप इसको यूज़ कर पाओगे। यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, उससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। और अगर आप इस वेबसाइट में लॉगिन नहीं करना चाहते हो तब भी इस वेबसाइट का सारा फीचर्स आप चेक कर पाओगे। तो यहाँ पे ऊपर आप देखोगे आपको मिल जाएगा Social Blade dot com website का सारा फीचर्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको दिया हुआ है बिजनेस एपीआई, प्रीमियम मेंबरशिप का ऑप्शन, इसका dashboard, product services, authentication, favourites, reports, Discord का ऑप्शन, एफएक्यू, सेटिंग्स और लॉगिन अगर आप करते हो तो लॉग आउट का ऑप्शन। उसके नीचे आप देखोगे आपको मिल जाएगा बहुत सारे प्लेटफॉर्म का ऑप्शन। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया हुआ है यूट्यूब। यहाँ पे ड्रॉप डाउन एरो पे आप क्लिक करोगे तो आपको और भी सारे प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे, जैसे यूट्यूब के सिवा भी Twitch, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Dailymotion, Odysee, Trovo, Mixer, D live और स्टोरीफायर, ये सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का डेटा आप चेक कर पाओगे या कोई भी क्रिएटर का प्रोफाइल आप चेक कर पाओगे। तो उसके लिए आपको मिल जाएगा दाहिने तरफ एक सर्च बार। तो जैसे मैंने यहाँ पे फॉर एन एग्जांपल आपको YouTube का प्लेटफॉर्म दिखाने वाला हूँ, तो जो भी प्लेटफॉर्म का डेटा आप देखना चाहते हो उस प्लेटफॉर्म को आप इस ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करके चूज कर लीजिए और दाहिने तरफ आपको मिल जाएगा एक सर्च बार। यहाँ पे आपको दे देना है जिस क्रिएटर का अकाउंट आप चेक करना चाहते हो उनका यूज़र नेम, उनका चैनल का नेम या प्रोफाइल का नेम देने से ही हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने YouTube सिलेक्ट कर लिया और दाहिने तरफ सर्च बार में आप नाम लिख के सर्च करोगे। उसके पहले नीचे आप देखोगे इस वेबसाइट में आपको और भी कुछ ऑप्शन मिल जाता है, जैसे supported platform, top list, live counts और real time, consulting, compare, blog का ऑप्शन और प्रीमियम मेंबरशिप। यहाँ पे मेंबरशिप में कुछ ऑफर्स या डिस्काउंट भी चल रहा है बिजनेस एपीआई में, वो भी आप चेक कर पाओगे। नीचे आप देखोगे इस वेबसाइट का बहुत सारे फीचर्स और बेनिफिट जो मिलता है उसका एक थोड़ा डिटेलिंग दिया हुआ है। जैसे आपको मिल जाता है एनालिटिक्स मेड इजी, यहाँ पे Social Blade tracks user statistics for YouTube, Twitch, Instagram and Twitter so on. Get a deeper understanding of user growth and trends by utilizing Social Blade. तो इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करके कोई भी क्रिएटर का चैनल का या प्रोफाइल का कैसे ग्रोथ हो रहा है, कैसे ट्रेंडिंग चल रहा है, उसका डीपर या डिटेल अंडरस्टैंडिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नीचे भी आपको मिल जाता है एक सर्च बार, यहाँ पर भी आप कोई भी YouTube, Twitch, Twitter, Instagram, Dailymotion ऐसे तेरह अलग-अलग प्लेटफॉर्म का यूज़र नेम डाल के उनका प्रोफाइल आप क्रिएटर का प्रोफाइल सर्च कर पाओगे। नीचे आप देखोगे अलग-अलग प्लेटफॉर्म में क्रिएटर का काउंट एक आपको मिल जाएगा। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो इस प्लेटफॉर्म में आपको मिल जाएगा टोटल 83.4 मिलियन टोटल अकाउंट अब तक का करंट डेटा है। उनमें से यूट्यूब क्रिएटर है 54.5 मिलियन, ट्विच स्ट्रीमर है 7 मिलियन, ट्विटर यूज़र है 10.1 मिलियन, इंस्टाग्राम अकाउंट है 10.4 मिलियन, फेसबुक पेजेस आपको मिल जाएगा 1.2 मिलियन, डेली मोशन क्रिएटर आपको मिल जाएगा 224.1 के और टिकटॉक क्रिएटर 806.6 के। अब ये वेबसाइट कैसे काम करता है उसका भी एक जिस्ट नीचे दिया हुआ है। Simplified analytics right at your fingertips. तो Social Blade gives all user access to our public database which using advanced technology is able to provide you with global analytics for any content creator, live streamer or brand, whether you are looking up for popular YouTube creator or Twitch streamer playing a specific game, Social Blade has you covered. We are always looking to expand our features to give our users the best experience possible. और भी आप देखोगे इस वेबसाइट में आपको मिल जाता है कंसल्टिंग का भी ऑप्शन। इसका अलग-अलग फीचर्स का वीडियो आप यहाँ पे प्ले करके चेक कर पाओगे। नीचे आपको मिल जाएगा वेबसाइट का कुछ बिजनेस रिलेटेड फीचर्स जैसे rank your videos, find influencers, grow your channel, business API. और अगर आप यूट्यूब के रॉकस्टार बनना चाहते हो तो यहाँ पे आपको मिल जाता है do you need help becoming a YouTube rockstar. तो यहाँ पे क्या-क्या सपोर्ट मिलता है वो भी आप चेक कर पाओगे। तो अभी हम देख लेंगे कोई भी क्रिएटर का या यूज़र का कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का अकाउंट में आप कैसे उनका डिटेलिंग में ग्रोथ और ट्रेंड्स देख पाओगे, उनका डेटा एनालिटिक्स कैसे चेक कर पाओगे। तो फॉर एन एग्जांपल मैं यहाँ पे प्लेटफॉर्म ले लेता हूँ यूट्यूब और यूज़र नेम मैं खुद के यूट्यूब चैनल का ही यूज़र नेम डाल देता हूँ और मैं खुद के प्रोफाइल का ही डेटा आपको डिटेल्स में दिखाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ मेरे चैनल का नेम और फिर दाहिने तरफ मैं सर्च बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो अभी आप देख सकते हो मेरे YouTube channel यहाँ पे ओपन हो गया है। इसका डेटा एनालिटिक्स आप चेक कर पाओगे। आप खुद भी अगर कोई भी क्रिएटर का चैनल कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में चेक करना चाहते हो तो यूज़र नेम ऐसे डाल के आप चेक कर पाओगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने YouTube channel का मैंने सर्च कर लिया तो ऊपर आपको दिखाई देगा मेरे YouTube channel का जो बैनर पिक्चर है वो दिखाई देगा। दाहिने तरफ ऊपर आपको मिल जाएगा दो ऑप्शन, कंपेयर किसी सिमिलर अकाउंट से या सिमिलर चैनल टाइप क्रिएटर से मैं अपना प्रोफाइल कंपेयर कर सकता हूँ, या दाहिने तरफ ऊपर थ्री लाइन बटन पे क्लिक करके मुझे मिल जाएगा update general stat, update channel type का ऑप्शन। उसके नीचे आप देख सकते हो मैंने जो अदर सोशल मीडिया नेटवर्क का अपने YouTube channel के साथ लिंक किया है उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो YouTube छोड़ के भी फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम जो भी मैंने सेट किया उसका लिंक यहाँ पे चलाया है। बाएं तरफ मेरे YouTube channel का प्रोफाइल पिक्चर, चैनल का नेम यहाँ पे मुझे मिल गया है verified Social Blade membership, authenticated channel on Social Blade, click the icon to proceed ये ऑप्शन, और उसके बाद badge of the social butterfly, इसके लिए link three or more social network to a YouTube account, तो जो मेरा लिंक ऑलरेडी किया हुआ है। नीचे आप देखोगे कुछ जिस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा, जैसे मेरे YouTube channel में टोटल अपलोड्स है कितना काउंट 240, सब्सक्राइबर काउंट 5.9 के, वीडियोस व्यूज़ कितना हुआ है 1.1 million, country India, channel type जो कि टेक चैनल है। तो यहाँ पे चैनल टाइप डिसाइड किया जाता है। This metric is derived from the users 10 most recent public videos. Social Blade uses the channel type that occurs most. और उसके बाद मुझे मिल जाता है यूज़र क्रिएटेड, मतलब मेरा चैनल या जीमेल अकाउंट कब क्रिएट हुआ था। नीचे आपको मिल जाता है इस प्लेटफॉर्म का और भी कुछ फीचर्स जो आपको कोई भी सोशल मीडिया क्रिएटर का या प्रोफाइल का डेटा चेक करने में हेल्प करेगा। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है user summary, future projection, detail statistics, featured box, similar channels, user videos, live subscriber count और अचीवमेंट्स। तो जब भी आप कोई भी प्रोफाइल सर्च करोगे तो by default user summary open हो जाएगा। तो यूज़र समरी में हम लोग देख लेंगे क्या क्या डेटा या एनालिटिक्स देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा चैनल का ग्रेड, तो मेरे चैनल को मिला है अभी तक बी माइनस, और ये टोटल ग्रेड कैसे काउंट होता है वो आप देख पाओगे। The total grade is a visual representation of the Social Blade rank और S B rank based on the ranking against our whole database. तो उस हिसाब से रैंक किया जाता है। उसके बाद मुझे मिल जाता है मेरे चैनल का Social Blade रैंकिंग।
तो आप देख सकते हो six lakh sixteen thousand five hundred eleven rank है। This spot is already shared with four other people. There are currently eight hundred sixty one point six K channels in a higher position. तो इस रैंक से ऊपर भी और इतना चैनल है और इस रैंक में और भी चार चैनल है। उसके बाद सब्सक्राइबर रैंक जो है eight thousand eight hundred eighteen, इस सेम स्पॉट में this spot is shared with three thousand two hundred forty one other people. और भी आप देख सकते हो there are currently two point nine million channels in a higher position. Video views ranking में मुझे मिला है twenty five lakh thirty three thousand seven hundred forty fifth rank. यहाँ पर भी इस पोजीशन में और भी तीन पीपल है और इससे ज़्यादा हायर पोजीशन में और भी three point one million channel है। कंट्री रैंक मुझे मिला है three thousand four hundred ninety nine, इस पोजीशन में और भी three hundred thirty five other people है और इससे ऊपर हायर पोजीशन में चैनल है और भी three hundred forty nine point nine के। और टेक रैंकिंग अभी मेरा है two thousand four hundred eighty fifth और इस पोजीशन में और भी सिक्सटी चैनल है और इससे ऊपर चैनल है sixty seven point six K channels. नीचे आपको मिल जाएगा मेरे चैनल का subscriber for the last thirty days. Last thirty days में मेरा सब्सक्राइबर गेन हुआ है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी, जो कि उसके पहले से thirty two point seven percent ज़्यादा है। और इधर आपको मिल जाएगा video views for the last thirty days जो है one lakh forty seven thousand two hundred seventy seven, जो पिछले तीस दिन से नाइनटीन पॉइंट वन परसेंट ज़्यादा गेन है। और वीकली टोटल सब्सक्राइबर का एक ग्राफ भी आपको नीचे देखने को मिलेगा कि लास्ट वन वीक में सब्सक्राइबर जो ग्रोथ हुआ है वो कैसे कैसे हुआ है, उसका एक ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। और दाहिने तरफ सिमिलर टोटल वीडियो व्यूज़ कैसे लास्ट वन वीक में ग्रोथ हुआ है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा एस्टिमेटेड मंथली अर्निंग। तो आप ध्यान रखिएगा ये अर्निंग जो कि मंथली और ईयरली दिया हुआ है ये एस्टिमेटेड है, एग्जैक्ट फिगर यहाँ पे नहीं मेंशन किया हुआ है। जैसे आप सब्सक्राइबर कह लो या वीडियो व्यूज़ कह लो, ये डेटा तो यूट्यूब चैनल से मिल जाता है, तो इसलिए यहाँ पे एग्जैक्ट काउंट दिया हुआ है। पर अब अगर अर्निंग की बात कर रहे हो तो आपको कोई भी क्रिएटर का चैनल में जाके नहीं देखने को मिलता है, तो इसलिए यहाँ पे मेंशन किया हुआ है estimated monthly earnings, estimated yearly earnings. तो एक्चुअल अर्निंग ये दोनों रेंज के बीच में होता है, पर एग्जैक्ट यहाँ पे फिगर आपको नहीं मिलेगा, आपको एक रेंज मिल जाएगा। पर ये श्योर है जो एग्जैक्ट अर्निंग या एक्चुअल अर्निंग होता है इस रेंज के बीच में ही होता है। यहाँ पर भी आप चेक कर पाओगे the default estimated CPM range for Social Blade is point two five dollar से लेके four dollar USD. This can be change in the Social Blade dashboard account setting page. तो यहाँ पे और भी स्क्रॉल करके नीचे आप आ जाओगे तो यहाँ पे आप देखोगे YouTube stat summary, user statistics for the channel कब से कब तक। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा Day to day basis last two weeks का डेटा, कौन से डेट में कौन से डे में सब्सक्राइबर कितना गेन हुआ है, टोटल काउंटिंग कितना हुआ है, वीडियो व्यूज़ कितना मिला है उस दिन का, टोटल वीडियो काउंटिंग और एक एस्टिमेटेड अर्निंग उस दिन का। तो ऐसे आप लास्ट टू वीक्स का चेक कर पाओगे। और लास्ट पे आपको मिल जाएगा daily average, subscriber gain, view gain और एस्टिमेटेड अर्निंग का वीकली एवरेज और लास्ट थर्टी डेज का एवरेज। दाहिने तरफ आप देखोगे एक rough estimated based on current trend आपको एक मिल जाएगा कि अराउंड टुमारो सब्सक्राइबर काउंट कितना हो सकता है, उसका एक प्रेडिक्शन दिया हुआ है। और भी नीचे आप देखोगे लास्ट पे आपको मिल जाएगा YouTube analytics history for this channel. तो यहाँ पे आपको दो ग्राफ देखने को मिलेगा। पहला monthly gain video views for this channel, तो लास्ट इलेवन मंथ का हर महीने का वीडियो व्यू और उसका ग्रोथ कितना हुआ है वो आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। वैसे ही मंथली गेन सब्सक्राइबर कैसे ग्रो हुआ है लास्ट इलेवन मंथ में वो भी आप यहाँ पे ग्राफ के द्वारा चेक कर पाओगे। तो ये रहा पूरा यूजर समरी। उसके बाद फ्यूचर प्रोजेक्शन इस ऑप्शन पे आप चले आओगे तो यहाँ पे आप देखोगे आपको मिल जाता है कौन कौन सा data, future subscriber and view prediction for this channel. Channel का लिंक यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक फुट नोट दिया हुआ है, future projection at Social Blade are created using a regression formula. The estimated result have an error rate of 7.64% to 8.92%। तो आपको यहाँ पे एग्जैक्ट फिगर नहीं मिलेगा, जो आपका चैनल का अभी ग्रोथ चल रहा है उस हिसाब से फ्यूचर प्रेडिक्शन किया जाएगा रिग्रेशन फार्मूला वाइज, जहाँ पे एरर हो सकता है 7.64% से 8.92% तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हर दो महीने के गैप में बाएं तरफ आपको मिल जाएगा गोल डेट, उसके बाद टाइम अनटिल हर दो महीने के गैप आप चेक कर पाओगे। तो हर दो महीने में सब्सक्राइबर प्रेडिक्शन कितना है, व्यू प्रेडिक्शन कितना है। तो जैसे आज 29 सितंबर 2022 है, इसके बाद दो महीने बाद 28 नवंबर 2022 सब्सक्राइबर प्रेडिक्शन आपको मिल जाएगा कितना हो सकता है, व्यू प्रेडिक्शन कितना हो सकता है। ये काउंट किया जाएगा जैसे अभी चैनल का ग्रोथ चल रहा है उस हिसाब से, ऐसा नहीं कि यही नंबर होने वाला है। तो वैसे करके आप अगले पाँच साल का डेटा चेक कर पाओगे और किस टाइम में कितना सब्सक्राइबर काउंट हो सकता है या कितना व्यू हो सकता है आपके चैनल का, वो आप यहाँ से चेक कर पाओगे। वैसे करके इस डेटा को आप ग्राफ में भी देख पाओगे।
YouTube future projection for this channel अगले पाँच साल के लिए। तो अभी चैनल का जैसे ग्रोथ चल रहा है उस हिसाब से एक फ्यूचर प्रोजेक्शन किया गया है। तो यहाँ पे फ्यूचर सब्सक्राइबर का प्रोजेक्शन और फ्यूचर वीडियो व्यूज़ का प्रोजेक्शन दोनों आप चेक कर पाओगे कि कितना हो सकता है अगले पाँच साल में। फिर next option detail statistics option पे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा यूट्यूब यूज़र एनालिटिक्स और statistics for this channel last 28 days का। तो लास्ट 28 डेज में डेट वाइज डे वाइज कितना सब्सक्राइबर गेन हुआ है, टोटल सब्सक्राइबर कितना रीच हुआ है, टोटल व्यूज़ गेन कितना हुआ है, टोटल वीडियो व्यूज़ कितना रीच हुआ है और एस्टिमेटेड अर्निंग डे वाइज आप लास्ट 28 डेज का यहाँ से चेक कर पाओगे। और लास्ट पे आप देख पाओगे आज का एक लाइव डेटा और डेली एवरेज कितना है सब्सक्राइबर और व्यूज़ गेन का और एस्टिमेटेड अर्निंग, वीकली एवरेज कितना है, लास्ट थर्टी डेज का एवरेज कितना है और ईयरली एस्टिमेटेड। वैसे करके आप नीचे स्क्रॉल करके आ जाओगे तो यहाँ पे आपको ग्राफ में देखने को मिलेगा gain subscriber and video views graph for this channel. तो लास्ट एक साल में वीकली सब्सक्राइबर गेन कितना हुआ है, कैसे कैसे हुआ है, आप ग्राफ में चेक कर पाओगे। और वीकली वीडियो व्यूज़ लास्ट एक साल में कैसे गेन हुआ है वो भी आप यहाँ पे चेक कर पाओगे वीकली। उसके बाद आपको मिल जाएगा total subscriber and video views gained for this channel weekly. तो लास्ट फोर वीक्स का आपको मिल जाएगा और ऐसे ही लास्ट फोर वीक्स का total video views for this channel weekly आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिर आप देखोगे total subscriber and video views monthly का ग्राफ। तो लास्ट ग्यारह महीने में मंथली टोटल सब्सक्राइबर कैसे कैसे गेन हुआ है और लास्ट इलेवन मंथ में मंथली टोटल वीडियो व्यूज कैसे कैसे गेन हुआ है इस चैनल का मंथली आप चेक कर पाओगे। डिटेल स्टैटिस्टिक्स ऑप्शन के बाद फीचर्ड बॉक्स ऑप्शन पे यहाँ पे उतना आपको डेटा नहीं मिलेगा। उसके बाद सिमिलर चैनल ऑप्शन पे आप जाओगे तो आपके कैटेगरी का सिमिलर चैनल के साथ आपका खुद का चैनल आप कंपेयर कर पाओगे। तो यहाँ पे मेरे चैनल में उतना डेटा नहीं है, उसलिए सिमिलर चैनल का कंपैरिजन नहीं आया है। आप दूसरे किसी बड़े चैनल का अगर नाम लिख के सर्च करोगे तो उस कैटेगरी में आप और भी सारे चैनल देख पाओगे और उसके साथ कंपेयर कर पाओगे कि यहाँ पे Social Blade रैंकिंग कितना है, ग्रेड कितना है, टाइप क्या है, यूज़र नेम, सब्सक्राइबर मंथली कितना गेन हो रहा है और वीडियोस व्यू डे वाइज और मंथली कितना गेन हो रहा है, वो आप सारे सिमिलर चैनल का कंपेयर कर पाओगे। और उसके बाद यूज़र वीडियो ऑप्शन पे जाके आप कोई भी चैनल का 50 latest videos, 50 most view videos, 50 highest rated videos और 50 मोस्ट रेलिवेंट वीडियो का कब रिलीज़ हुआ है, वीडियो का टाइटल क्या है, कितना टोटल व्यू है, रेटिंग कितना है, कमेंट कितना मिला है, अर्निंग कितना हुआ है, उसका एस्टिमेटेड काउंट आप चेक कर पाओगे। तो अगर आप खुद के चैनल को ग्रो करना चाहते हो तो यहाँ पे आपके कौन से वीडियो में ज़्यादा व्यू मिला है, कितना अर्निंग हुआ है, कितना कमेंट मिला है, तो उस कैटेगरी का आप सिमिलर टॉपिक का और भी वीडियो बना के अपने चैनल को ग्रो कर पाओगे। तो ये सारे डेटा आपको Social Blade प्लेटफॉर्म से इजीली मिल जाता है और ये सारे चेक करना बिल्कुल फ्री है। Next option live subscriber count option पे आप जाओगे तो यहाँ पे आप कोई भी चैनल का सब्सक्राइबर काउंट लाइव चेक कर पाओगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सब्सक्राइबर काउंट आपको यहाँ पे लाइव दिखाई देगा। और उसके बाद एक इंटरेस्टिंग फीचर्स आ जाता है अचीवमेंट्स। तो लास्ट ऑप्शन अचीवमेंट ऑप्शन पे आप जाओगे तो यहाँ पे खुद का एक गोल सेट करने के लिए Social Blade में कुछ अचीवमेंट का ऑप्शन दिया हुआ है, YouTube achievements and creator progress for this channel. तो इन प्रोग्रेस क्या क्या चल रहा है वो आप चेक कर पाओगे। जैसे terrible two, your account must be created over two years ago. तो अभी मेरा चैनल टू इयर्स कंप्लीट नहीं हुआ है, टू इयर्स कंप्लीट होते ही ये अचीवमेंट मेरा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद social wizard, have four acceptable social platform linked on your YouTube channel. तो मेरा अभी तक तीन ही लिंक्ड अकाउंट है, ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक का। तो अगर आपने ये सारा अकाउंट फॉलो नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक अकाउंट का लिंक दिया हुआ है, आप जाके ज़रूर फॉलो कीजिए। जब भी सोशल एक्सेप्टेबल प्लेटफॉर्म फोर हो जाएगा तो ये मेरा अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा। Next achievement uploading feels good, upload 500 videos to YouTube. तो अभी 240 हुआ है, जब 500 होगा ये अचीवमेंट मेरा कंप्लीट हो जाएगा। Getting a bit of traction, reach 25,000 subscriber. तो ये अभी 23.60% ही कंप्लीट हुआ है, जो कि है 5,900। उसके बाद it's alive, have some people check out your Social Blade profile. तो यहाँ पे 13.8% कवर हुआ है। और लास्ट जो रनिंग चल रहा है इन प्रोग्रेस, जो achievement you do what for a living, reach 10 million video views. तो अभी 1.1 मिलियन हुआ है, इसलिए 11.78% ही कंप्लीट हुआ है। और क्या-क्या अचीवमेंट मैंने यहाँ पे कंप्लीट किया हुआ है वो आप यहाँ पे लास्ट में देख पाओगे। तो जैसे वेरीफाइड Social Blade मेंबर, ये मैंने कंप्लीट किया है ऑथेंटिकेट करके अपने प्रोफाइल को। New kid on the block 1 K subscriber, ये मेरा कंप्लीट हो गया है। They have heard of you 1 million video views, ये भी कंप्लीट हो गया है मेरा।
You are on the tube hundred K video views, ये भी कंप्लीट हुआ है अचीवमेंट। फिर आपको मिल जाएगा फीलिंग कंफर्टेबल 100 अपलोड्स, ये कंप्लीट हो चुका है, अभी तो 240 वीडियो अपलोड है। अपलोडिंग is cool 25 uploads, ये तो बहुत पहले अपलोड कंप्लीट हो चुका है। I hit a button one upload, welcome to the YouTube creatorship, तो पहला वीडियो तो अभी से करीब पौने दो साल पहले कंप्लीट हो गया है। 12 मंथ्स, तो मेरा एक साल कंप्लीट हो गया है यूट्यूब चैनल का, इसलिए ये अचीवमेंट भी कंप्लीट हो गया है। दाहिने तरफ ग्रीन टिक दिखा रहा है। Social butterfly tier three social, social signals are strong with this creator, social approachable tier two social और you are on the board tier one social. तो ये सारे अचीवमेंट मैं ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ और ऊपर ये सारे अचीवमेंट मेरा इन प्रोग्रेस है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक टैब है अचीवमेंट्स का, जिसके द्वारा आप अपने यूट्यूब चैनल का एक गोल सेट कर पाओगे और मोटिवेट हो पाओगे अपने यूट्यूब चैनल को धीरे धीरे ग्रो करने में। तो Social Blade वेबसाइट से लगभग अपने यूट्यूब चैनल का इतना सारा डेटा आपको मिल जाता है और कैसे आप आगे बढ़ पाओगे अपने चैनल का डिटेल्स, एनालिटिक्स और डेटा चेक करके आपको एक आइडिया हो जाएगा, या किसी सिमिलर टाइप ऑफ दूसरे चैनल का भी आप चेक करके अपना ट्रेंड सेट कर पाओगे। वैसे ही यूट्यूब छोड़ के बाकी सारे प्लेटफॉर्म का भी अगर आप प्रोफाइल चेक करना चाहते हो या कोई दूसरे क्रिएटर का अकाउंट चेक करना चाहते हो, कंपेयर करना चाहते हो, उनका डेटा का एनालिटिक्स करना चाहते हो, तो वो भी आप चेक कर पाओगे। तो आप ज़रूर यूट्यूब को छोड़ के भी, यूट्यूब तो आप करोगे ही, उसको छोड़ के भी अगर आप Facebook, Instagram, Twitter, Twitch, TikTok या और भी बहुत सारे टोटल तेरह प्लेटफॉर्म का कोई भी डेटा चेक करते हो तो आप अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए दिया हुआ है।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने देखा Social Blade का प्लेटफॉर्म यूज करके कैसे आप खुद के चैनल का डेटा एनालिसिस कर पाओगे या कोई भी आपके कॉम्पिटिटर का डेटा आप चेक कर पाओगे या पॉपुलर कोई क्रिएटर का, इन्फ्लुएंसर का भी आप डेटा चेक कर पाओगे और खुद के चैनल के ग्रो के लिए इस डेटा को आप एनालिसिस करके खुद के लिए एक सही पाथ या गोल सेट कर पाओगे जहां से आपका प्रोफाइल ग्रो करे और यहां से आप खुद के प्रोफाइल या चैनल का फ्यूचर जो प्रेडिक्शन है, फ्यूचर कैसे ग्रोथ होने वाला है, आज के हिसाब से आपका जो ग्रो हो रहा है उस हिसाब से फ्यूचर में आपका एक गोल सेट कर पाओगे कि अगर आप YouTube का एग्जांपल ले लो तो कितने दिन में आपका कितना सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाला है या कितना व्यू आने वाला है, आपका एस्टिमेटेड अर्निंग कितना होने वाला है, इसका एक सही आप गोल सेट करके आगे बढ़ पाओगे और अपने प्रोफाइल या चैनल को आप अच्छी तरीके से एक सही मायने में ग्रो कर पाओगे और उससे अच्छा खासा अर्निंग भी कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ फायदा हुआ और टेक्नोलॉजी के बारे में आपको कुछ नया सीखने को मिला। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा।
अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम में भी फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज के लिए बस इतना ही, दोबारा मिलते हैं किसी नए वीडियो में जहां सीखेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में नया कुछ, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि Social Blade platform का ये सारा फीचर जानने के बाद आपको ये वीडियो कैसा लगा, और इसके बारे में अगर आप और भी जानकारी हासिल करना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके आप जरूर बताइएगा, क्योंकि नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए ही है। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।